आज के लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट के बारे में करने वाले हैं। विभाग का संगठन जो अब वो कैसे हुआ, किस तरह से विभाग में काम किया जाता है, क्या सर्कल्स में इसको बांटा गया है, उनके हेडक्वार्टर्स के बारे में, या और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आगे के लेक्चर्स में भी आपको काम आने वाली हैं। उसी के साथ क्लासेस के बारे में थोड़ी सी जानकारी। क्लासेस जो हैं वो शुरू होने जा रही हैं, तो उसमें आपको कौन कौन सी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाएंगी। उसमें सबसे पहले आपको पीडीएफ फाइल जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी हर एक टॉपिक के लिए, जो हिंदी में भी और इंग्लिश में भी अलग से आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। पीडीएफ फाइल्स के बाद आपको क्या होता है, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स जो है दिए जाते हैं, आप जब मर्जी उनको देख सकते हैं, वो समझने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। उसके बाद आपको जो भी टॉपिक करवाया जाएगा उसका एग्ज़ाम आपसे लिया जाता है, तो टॉपिक वाइज एग्ज़ाम आपको मिल जाएंगे। आगे चलते हैं, उसके बाद रिविज़न के रूप में आपको हर एक टॉपिक के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो आपको मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में। उसके बाद और क्या रहता है, मॉक टेस्ट वगैरह, और लास्ट में आपके जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में आपको हर एक पेपर में एक या दो क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं जो थोड़े आउट ऑफ सिलेबस होते हैं और आगे वाले ईयर्स के एग्जाम में वो रिपीट होते हैं, तो वो आपकी मेरिट को और भी अच्छा कर देते हैं। तो वो सारे आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ठीक है। चार सालों के लगभग आपको क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे। तो इस तरह से कुछ क्लासेस रहने वाली हैं और बाकी फुल डिटेल के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए नंबर पर। तो चलिए क्लासेस शुरू करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे जो टॉपिक है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट के बारे में, विभाग के संगठन के बारे में, किसके द्वारा इसकी शुरुआत हुई, ठीक है, कैसे ये काम करता है, बेसिक ये टॉपिक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बिगनिंग की बात करें, डाक विभाग जो है इसकी शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई। ठीक है जी, जो डाक विभाग है इसकी शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई। आगे चलते हैं, DOP came into its present form on first October 1854। डाक विभाग अपने वर्तमान स्वरूप में एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन को आया। मतलब कि डीओपी प्रेजेंट में, वर्तमान में जिस स्थिति या जिस रूप में है, ये उस स्थिति या उस रूप में कब आया, एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन को आया। अपने प्रेजेंट फॉर्म में एक अक्टूबर 1854 को आया। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं, अब हर एक लाइन जो इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि आपको भी पता है कंपटीशन इतना ज़्यादा है, कोई भी चीज़ आप स्किप कर नहीं सकते हैं, कोई भी चीज़ आप छोड़ नहीं सकते हैं, जो भी आउट ऑफ सिलेबस मिले उसको भी साथ में कर लेना है क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन अभी पूछे जाते हैं। तो डीओपी की बात करें, डाक विभाग जो है comes under the ministry of communication. Most important है, डाक विभाग जो है वो संचार मंत्रालय के अंतर्गत आता है। किसके अंडर? मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है। और इसके इंचार्ज की बात करें, प्रभारी की बात करें तो वो कौन है? कम्युनिकेशन मिनिस्टर है। ठीक है जी, सबसे पहले याद रखना है, डाक विभाग जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, संचार मंत्रालय के अंतर्गत आता है और इसके प्रभारी की बात करें तो वो कौन है? संचार मंत्री हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल की बात करें, प्रशासनिक नियंत्रण, तो प्रशासनिक नियंत्रण डाक विभाग का director general post New Delhi के अंडर आएगा, महानिदेशक डाक नई दिल्ली के पास है। ठीक है जी, तो डाक विभाग जो है मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है, जिसके इंचार्ज कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल की, प्रशासनिक नियंत्रण की बात करें, डायरेक्टर जनरल पोस्ट नई दिल्ली के पास है। Director general handles all the matters relating to administrations and operations. महानिदेशक प्रशासन और संचालन से संबंधित जितने भी मामले हैं उनको देखेगा। तो जितने भी आपके एडमिनिस्ट्रेशन या फिर ऑपरेशन से संबंधित मैटर होते हैं उनको डायरेक्टर जनरल के द्वारा हैंडल किया जाता है। Department of post is headed by, क्या एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं इस चीज़ का आइडिया आपको क्वेश्चन पेपर से हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो कई बार क्या पूछा जाएगा, एडमिनिस्ट्रेट जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है, प्रशासनिक नियंत्रण है, वो किसके पास है, डायरेक्ट इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। या फिर ये पूछ लिया जाएगा डीओपी जो है इसका हेड कौन है या मुखिया कौन है। तो secretary of department of post, डाक विभाग का जो सचिव होता है, डाक विभाग का वो हेड होगा, वो मुखिया होगा। हेडक्वार्टर ऑफ इंडिया पोस्ट, भारतीय डाक का जो मुख्यालय है वो डाक भवन नई दिल्ली में है। क्या हेडक्वार्टर ऑफ इंडिया पोस्ट कहाँ पे है? डाक भवन नई दिल्ली में है। आगे चलते हैं, डायरेक्टोरेट पीएलआई की बात करें, निदेशालय पीएलआई की बात करें, न्यू दिल्ली में स्थित है और डायरेक्टर पीएलआई कोलकाता में स्थित है। निदेशक और निदेशालय दोनों में अलग अलग फर्क है, इसको ध्यान में रखना है। निदेशालय पीएलआई नई दिल्ली में और आपका डायरेक्टर पीएलआई जो है वो कहाँ पे, कोलकाता में है। आगे चलते हैं, circles in department of post. अब डाक विभाग जो है इसको सर्कल्स में बांटा गया। पूरे देश में आपको भी पता है post office हैं, तो हर एक post office अलग अलग सर्कल में आता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बोला गया है कि जो डाक विभाग है उसको तेईस डाक सर्कलों में बांटा गया और तेईस डाक सर्कल जो है वो कौन से है, उनका हेडक्वार्टर कौन सा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, आगे हमारे पास आएगा। उसके साथ यहाँ पे इन तेईस सर्कलों के अलावा बेस सर्कल भी है। ठीक है, टोटल यहाँ पे तेईस सर्कल हैं, इनके अलावा भी एक और सर्कल है जिसे बेस सर्कल कहा जाता है और इस बेस सर्कल को आर्मी पोस्टल सर्विस भी कहा जाता है। ए पी एस की फुल फॉर्म ध्यान में रखनी है, क्या हो जाएगी, आर्मी पोस्टल सर्विस। तो बेस सर्कल जो है उसको आर्मी पोस्टल सर्विस भी कहा जाता है और बेस सर्कल केवल अगर पूछा जाए तो वो एक है। अगर आपसे पूछा जाए आर्मी post office, ठीक है, जो सेना डाकघर हैं उनकी बात की जाए तब आपने ध्यान रखना दो हैं, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए बेस सर्कल कितने हैं तो केवल एक ही आ जाएगा, आर्मी पोस्टल सर्विस भी जिसे कहा जाता है। तो आपने ट्वेंटी थ्री प्लस वन नहीं कर देना है, वो गलत हो जाएगा। ये ट्वेंटी थ्री सर्कल अलग है और ये बेस सर्कल जो है ये अलग से है। तो यहाँ पे आर्मी post office भी आगे दे रखे हैं कि टोटल आर्मी post office की बात करें तो टोटल आपके पास दो आर्मी post office हैं, सेना डाकघर हैं, और वो कौन कौन से हैं, एक आपके पास फिफ्टी सिक्स ए पी ओ है, दूसरा आपके पास नाइन्टी नाइन एपीओ है। कहाँ पे स्थित है? 56 एपीओ न्यू दिल्ली में स्थित है और इसे वन सीवीपीओ भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पिन कोड क्या है? Nine triple zero five six. One C B P O या फिफ्टी सिक्स एपीओ के पिन कोड की बात करें क्या हो जाएगा? Nine triple zero five six याद रखेंगे। आगे चलते हैं नाइन्टी नाइन एपीओ की बात करें, कोलकाता में ये स्थित है, इसको टू सी वी पी ओ भी कहा जाता है और पिन कोड की बात करें nine triple zero double nine है। सी वी पी ओ की फुल फॉर्म याद रखनी है, सेंट्रल बेस post office. ठीक है जी, तो चलिए इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी कि टोटल जो सर्कल्स हैं डीओपी में वो 23 हैं। इन 23 सर्कल्स के अलावा आपके पास एक बेस सर्कल है और टोटल उस बेस सर्कल में दो आर्मी post office आते हैं, एक 56 एपीओ है जो न्यू दिल्ली में स्थित है और दूसरा 99 एपीओ है जो कोलकाता में स्थित है। दोनों के पिन कोड भी साथ में याद रखने हैं। आगे चलते हैं आर्मी पोस्टल सर्विस की बात करते हैं, सेना डाक सेवा। अब सेना डाक सेवा का जो हेड रहेगा वो कौन रहेगा? Additional director general. Important question है, बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। एपीएस आर्मी पोस्टल सर्विस का प्रमुख कौन होता है? ध्यान रखना एडीजी एडिशनल डायरेक्टर जनरल। और इसके रैंक की बात करें, अब ये जो एडिशनल डायरेक्टर जनरल रहता है इसका आर्मी में कौन सा रैंक रहेगा? मेजर जनरल का रैंक इसका रहता है आर्मी में। और एम्प्लॉयज़ की बात करें, अब आर्मी पोस्टल सर्विस है, सेना डाक सेवा, तो उसमें जितने भी कर्मचारी होते हैं वो कैसे रहते हैं? 75% जो है डाक विभाग से लाए जाते हैं एंड 25% रिक्रूटेड फ्रॉम आर्मी, और जितने बाकी 25% है उनको सेना से भर्ती किया जाता है। यानी कि आर्मी पोस्टल सर्विस में अगर 100 कर्मचारी हैं तो उसमें से 75 जो है डीओपी से लाए जाएंगे, 25 जो है सेना के द्वारा स्वयं भर्ती किए जाएंगे। हेडक्वार्टर इसकी बात करें, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में स्थित है। तो आर्मी पोस्टल सर्विस का हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में स्थित है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे चलते हैं पीएसबी। पीएसबी क्या होता है? पोस्टल सर्विस बोर्ड, यहाँ पे दे रखा है postal service board. PSB comprises one chairman and six members. Postal service board में एक अध्यक्ष और छह सदस्य शामिल होते हैं। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। PSB comprises one chairman and six members, mostly पूछा जाने वाला, एक इसमें चेयरमैन आ जाएगा, सिक्स मेंबर्स आ जाएंगे, ठीक है, इनको मिक्स मत कर देना, वन मेंबर कर देंगे और सिक्स चेयरमैन कर देंगे, वो गलत हो जाएगा। एक चेयरमैन और छह मेंबर जो है इसमें शामिल होते हैं। Apex management body of DOP, डाक विभाग का शीर्ष प्रबंधन निकाय कौन सा है? ठीक है, तो वो है पोस्टल सर्विस बोर्ड पीएसबी। डाक विभाग का जो अपेक्स मैनेजमेंट बॉडी है वो कौन सी है? पोस्टल सर्विस बोर्ड है। अब पोस्टल सर्विस बोर्ड जो है इसमें कौन कौन रहता है ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हमने कर लिया।
एक चेयरमैन और सिक्स मेंबर। तो इसमें जो है आपके पास सेक्रेटरी जो है वो चेयरपर्सन के रूप में रहते हैं और इसमें डायरेक्टर जनरल होते हैं, एडिशनल डायरेक्टर जनरल और छः मेंबर रहते हैं, ठीक है। अब छः मेंबर्स जो हैं वो आपको बिल्कुल अच्छे से याद कर लेने हैं और इनके जो मेंबर्स के नाम रहेंगे वो एग्जाम से पहले, क्योंकि ये बार बार चेंज होते रहते हैं तो एग्जाम से एक आधा हफ्ता पहले उनको हम अच्छे से कर लेंगे तो वो सफिशिएंट रहता है, ठीक है। मोस्टली ये पूछे भी नहीं जाते लेकिन कई बार एग्जाम में आ जाते हैं, तो एग्जाम से बिल्कुल पहले इनको करेंगे ताकि अब आपने कर लिए याद फिर चेंज हो जाएगा, फिर बाद में आपको दूसरा याद करना पड़ेगा, फिर कन्फ्यूजन हो जाती है। तो इसमें जो छः मेंबर हैं वो आपने किस तरह से याद करने हैं, triple P O T B, ठीक है, ट्रिपल पी ओ टी बी। अब देखिए ट्रिपल पी से क्या हो जाएगा, personal planning P L I, O T V से क्या हो जाएगा, operations technology banking and equity. अब पर्सनल की बात करें, एक कार्मिक आ जाएगा, दूसरा आपके पास योजना वाला आ जाएगा, तीसरा डाक जीवन बीमा वाला होगा, उसका संचालन वाला, तकनीकी वाला और बैंकिंग एंड इक्विटी, इक्विटी वाला। तो ये छह मेंबर जो है पोस्टल सर्विस बोर्ड में रहते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कौन कौन से पोस्टल सर्विस बोर्ड के मेंबर्स हैं, मोस्टली पूछा जाने वाला क्वेश्चन भी है। आगे चलते हैं, permanent invitee to the board. अब जो डाक सेवा बोर्ड है उसमें दो स्थायी आमंत्रित व्यक्ति रहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कौन कौन से, एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर, ठीक है। इसको कैसे याद रखेंगे, ए एस एफ ए, ठीक है, A S F A additional secretary और दूसरा कौन सा आ जाएगा, फाइनेंशियल एडवाइजर आ जाएगा। तो परमानेंट इनवाइटी स्थायी आमंत्रित व्यक्ति जो है ये दो रहेंगे, एडिशनल सेक्रेटरी और दूसरा कौन सा आ जाएगा, फाइनेंशियल एडवाइजर यानी कि वित्तीय सलाहकार। Necessary functional support for board at headquarter is provided by, मुख्यालय में बोर्ड के लिए निम्न के द्वारा आवश्यक कार्यात्मक सहायता प्रदान की जाती है। किस तरह से पूछा जाता है क्वेश्चन कि बोर्ड के लिए हेडक्वार्टर में मुख्यालय में नेसेसरी फंक्शनल सपोर्ट कौन प्रोवाइड करता है। ध्यान रखना तीन जनों के द्वारा की जाएगी, डिप्टी डायरेक्टर जनरल, दूसरा आपके पास डायरेक्टर आ जाएगा और तीसरा आ जाएगा असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल। तो इन तीनों के द्वारा बोर्ड को हेडक्वार्टर में आवश्यक कार्यात्मक सहायता प्रदान की जाती है। आगे चलते हैं, आगे आपके पास postal service board is assisted by the senior staff officer of the directorate as secretary to the board. डाक सेवा बोर्ड को निदेशालय के एक वरिष्ठ कर्मचारी अधिकारी द्वारा सहायता प्रदान की जाती है और वो किस रूप में सहायता प्रदान करता है, बोर्ड के सचिव के रूप में, सेक्रेटरी टू दी बोर्ड के रूप में। Postal service board comprises officers on deputation from civil post. अब सेना डाक सेवा के अधिकारी संवर्ग में जो सिविल पदों से प्रतिनियुक्ति पर अधिकारी जो है उनको शामिल किया जाता है। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट चीज स्ट्रक्चर ऑफ डीओपी। डाक विभाग जो है उसकी संरचना कैसे है, यानी कि कैसे उसको बांटा गया है। सबसे पहले जो ऑल आपका डाक विभाग है उसको सर्कल्स में बांटा गया है। सर्कल में जो हेड रहता है वो सीपीएमजी होता है, चीफ पोस्ट मास्टर जनरल। अब सर्कल के बाद इसको आगे फर्दर रीजन्स में बांटा जाता है और जो रीजन रहते हैं उनका हेड होता है पोस्ट मास्टर जनरल। आगे चलते हैं, रीजन्स को आगे डिविजन्स में बांटा जाता है। अब डिवीजन जो है ये भी दो तरह के होते हैं। डिवीजन आपके एक पोस्टल डिवीजन होते हैं, दूसरे एक आर एम एस डिवीजन होते हैं, उनके बारे में भी करेंगे। तो डिवीजन जो है उनका हेड जो है एस एस पी या फिर एस पी हो सकता है। S S P senior superintendent of post या फिर सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट। और उसके बाद डिविजन्स को फर्दर आगे सब डिविजन्स में बांटा जाता है। सब डिविजन्स का हेड होता है आईपी या फिर एएसपी। आईपी यानी कि इंस्पेक्टर पोस्ट या फिर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट। तो इस तरह से डाक विभाग की संरचना रहती है। सबसे पहले सर्कल्स में इसको बांटा जाता है, आगे इसको रीजन्स में बांटा जाता है, फिर डिविजन्स में, और उसके आगे भी इसको सब डिविजन्स में बांटा जाता है। और इनके हेड कौन रहेंगे तो ये आपको अच्छे से याद कर लेने हैं, क्योंकि आपको देखने को आगे बहुत सारे लेक्चर्स में मिल जाएगा जहाँ पे केवल क्या लिखा होगा, एच ओ सी लिखा होगा। तो आपको वहाँ पे वो समझना है कि हेड ऑफ सर्कल के बारे में बोल रहे हैं, एच ओ डी लिखा है हेड ऑफ डिवीजन के बारे में बोल रहे हैं, यानी कि सुपरिटेंडेंट के बारे में बोल रहे हैं। तो ये आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। Circles are divided into regions. तो यहाँ पे वही सेम चीज़ दे रखी है कि सर्कल जो है उनको रीजन्स में बांटा गया है, रीजन्स को आगे डिविजन्स में बांटा गया है, फर्दर डिविजन्स को बांटा गया है सब डिविजन्स में, और हेड कौन होंगे वो आपको ऊपर से देख के अच्छे से याद कर लेने हैं। आगे चलते हैं type of divisions in the regions. अब यहाँ पे हमने कर लिया कि रीजन जो रहते हैं उनको आगे डिविजन्स में बांटा गया। तो डिवीजन जो है वो दो तरह के होते हैं, एक पोस्टल डिवीजन, दूसरे आपके पास होंगे आरएमएस डिवीजन। पोस्टल डिवीजन का हेड जो है सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट होता है। आरएमएस डिवीजन की बात करें superintendent superintendent railway mail service या फिर सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ आरएमएस। तो इस तरह से आरएमएस डिवीजन के हेड होते हैं। आगे चलते हैं depot in DOP department of post में। डिपोज की बात करें तो पहले दो तरह के होते थे, पोस्टल स्टोर डिपो, दूसरे होते थे सर्कल स्टैम्प डिपो। लेकिन प्रेजेंट में क्या हो गया, at present Postal store depot and circle stamp depot are merged and the depots are headed by a single PS group B officer is IE superintendent. अब जो है डाक विभाग में पहले तो हुआ करते थे सर्कल स्टैम्प डिपो अलग से, उसके बाद पोस्टल स्टोर डिपो अलग से, लेकिन अब बोला गया कि इनको मर्ज कर दिया गया है, मतलब मर्ज कर दिया गया है, इनको आपस में मिला दिया गया है। तो पोस्टल स्टोर डिपो और सर्कल स्टैम्प डिपो को आपस में मिला दिया गया है। अब इनका जो हेड रहेगा वो कौन होता है, पोस्ट, पोस्टल सर्विस का ग्रुप बी ऑफिसर यानी कि सुपरिटेंडेंट रहता है, यानी कि इनको जो मिला के बन गया आपके पास डिपो, उसका हेड कौन रहेगा, सुपरिटेंडेंट रहेगा। ठीक है, तो अभी आपके पास सर्कल स्टैम्प डिपो या पोस्टल स्टोर डिपो जो है अलग से नहीं है, ठीक है, उनको मिला के एक कर दिया गया है और उनका हेड जो है वो कौन रहेगा, सुपरिटेंडेंट रहेगा। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कितने पोस्टल स्टोर डिपो या फिर इनका जो मिला के बन गए डिपो वो टोटल कितने हैं, तो वो हम आपको एग्जाम से पहले, क्योंकि ये बार बार बनते हैं, इनको फिर से बनाते हैं या फिर वो को चेंज कर देते हैं, तो उसके बारे में लास्ट में बता दिया जाएगा।
आगे चलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ सर्कल्स इन डीओपी। डाक विभाग में सर्कलों की बात करें, ऊपर हमने कर लिया कि डाक विभाग को तेईस डाक सर्कलों में बांटा गया है, लेकिन कुछ ऐसे डाक सर्कल हैं, क्योंकि आपको भी पता है राज्य जो है वो ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे सर्कल तो केवल 23 है, तो कुछ एक ऐसे भी सर्कल हैं जो एक से ज़्यादा राज्यों को कवर करते हैं, क्योंकि यूनियन टेरिटरीज भी हैं, वहाँ पे भी तो डाक सेवाएं प्रदान की जाती हैं, तो कुछ जो है सर्कल वो यूनियन टेरिटरीज को भी कवर करते हैं। तो पहले उनके बारे में देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो आ जाती है नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल, उत्तर पूर्वी डाक सर्कल, इसका हेडक्वार्टर जो है मोस्टली पूछा जाता है कहाँ पे है, शिलोंग में है। अब ये जो नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल है इसमें टोटल छः राज्य शामिल हैं। क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आ गई कि नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल में छः राज्य हैं और इन छः राज्यों के नाम आपको बिल्कुल अच्छे से याद होने चाहिए। याद आप कैसे रखेंगे, triple M A T N करके इनको याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। तो सबसे पहले एम से मणिपुर हो जाएगा, एम से मेघालय हो जाएगा और एम से क्या हो जाएगा, मिजोरम। तो ट्रिपल एम का क्या हो गया, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम। आगे चलते हैं, ए टी एन से क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड। तो इस तरह से इनमें आपके पास नॉर्थ ईस्ट सर्कल में छह राज्य शामिल हो जाएंगे और छह राज्यों के नाम मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड। तो ये छह राज्य जो हैं उत्तर पूर्वी डाक सर्कल में स्थित हैं। अब कई बार क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाता है, आपसे पूछा जाएगा त्रिपुरा जो है इसका पोस्टल सर्कल का हेड या फिर हेडक्वार्टर कौन सा है, या पूछ लिया जाएगा त्रिपुरा का हेडक्वार्टर कौन सा है। तो आपने वहाँ पे ध्यान रखना कि इन छः के छः राज्यों का हेडक्वार्टर किसी का भी पूछ लिया जाए तो वो कौन सा आ जाएगा, शिलोंग आ जाएगा, क्योंकि ये सभी किस में आ जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल में आ जाएंगे और उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, शिलोंग में है। तो इनके नाम याद रखने हैं और ये भी साथ में याद रखना है, इनमें से किसी का भी हेडक्वार्टर पूछा जाएगा, मुख्यालय पूछा जाएगा तो वो कहाँ पे आ जाएगा, शिलोंग में आ जाएगा। आगे चलते हैं states in West Bengal circle. अब जो पश्चिम बंगाल सर्कल है उसमें आपके पास तीन राज्य शामिल हैं या फिर यूनियन टेरिटरी भी साथ है। तो इसमें ध्यान रखना कि पश्चिम बंगाल सहित इसमें तीन चीज़ें आ जाती हैं। कौन कौन सी, एक तो पश्चिम बंगाल स्वयं आ जाएगा, ये राज्य आ जाएगा, अंडमान निकोबार यूनियन टेरिटरी और साथ में सिक्किम। तो इसको आपने कैसे याद रखना है, डब्ल्यू ए एस, ठीक है, डब्ल्यू ए एस, क्योंकि ये पूछे जाते हैं अलग से। तो डब्ल्यू यानी कि वेस्ट बंगाल, ए से आपके पास अंडमान निकोबार और एस से क्या आ जाएगा, सिक्किम आ जाएगा। यानी कि वेस्ट बंगाल सर्कल में एक यूनियन टेरिटरी और दो इसमें राज्य शामिल है। कौन कौन से, वेस्ट बंगाल और सिक्किम, और यूनियन टेरिटरी कौन सी आ जाएगी, अंडमान निकोबार आ जाएगी। उसके साथ आपके पास दूसरा आ जाता है महाराष्ट्र सर्कल। अब महाराष्ट्र सर्कल आपने जीएम करके याद रखना है। अब महाराष्ट्र सर्कल जो है इसमें महाराष्ट्र आ जाता है और दूसरा कौन सा आ जाता है, गोवा राज्य आ जाता है। तो महाराष्ट्र सर्कल जो है डाक सर्कल, इसमें दो राज्य शामिल हैं, एक महाराष्ट्र और दूसरा कौन सा आ जाएगा, गोवा आ जाएगा।
उसके बाद आपके पास स्टेट्स इन गुजरात सर्कल, जो गुजरात सर्कल है इसमें भी आपके पास तीन कह सकते हैं राज्य और साथ में यूनियन टेरिटरीज जो शामिल हैं वो कौन कौन से हैं। एक तो गुजरात स्वयं आ जाएगा, दूसरे बाद यूनियन टेरिटरीज दो हैं, किन कौन कौन सी, एक दादरा नगर हवेली, दूसरा दमन एंड दीव। तो इसको आपने डी डी सी करके याद रखना है क्योंकि डिप्टी डायरेक्टर जनरल के बारे में करते हैं। तो डी से क्या हो जाएगा दादरा नगर हवेली, डी से दमन एंड दीव और जी से क्या हो जाएगा गुजरात। तो गुजरात में ये सभी आपके पास शामिल हो जाएंगे। आगे चलते हैं states in Kerala circle, Kerala राज्य में, ठीक है, केरल जो सर्कल है उसमें कौन कौन से आ जाएंगे, एक तो इसमें केरला आ जाएगा और दूसरा इसमें लक्षद्वीप है, तो इसको के एल राहुल के नाम से आप याद रख सकते हैं। केरला में केरला और साथ में कौन सा आ जाएगा, लक्षद्वीप आ जाएगा। उसी के साथ आपके पास है पंजाब सर्कल, पंजाब सर्कल में पंजाब आ जाएगा और दूसरा यूनियन टेरिटरी चंडीगढ़, ठीक है, तो इसमें ये दो आपके पास शामिल हो जाएंगे। नेक्स्ट है आपके पास तमिलनाडु सर्कल। अब तमिलनाडु सर्कल में तमिलनाडु और यूनियन टेरिटरी पौंडीचेरी, तो ये दोनों इसमें शामिल हैं। आगे चलते हैं states in Andhra Pradesh circle. Andhra Pradesh राज्य की बात करें तो इसमें आंध्र प्रदेश है और दूसरा साथ में है यनम। अब यनम के लिए आपने ध्यान रखना ये पौंडीचेरी का पार्ट है, ठीक है, ये पौंडीचेरी में आता है, तमिलनाडु का ये हिस्सा है, लेकिन इसके सर्कल की बात करें, पोस्टल सर्कल की बात करें तो वो आंध्र प्रदेश सर्कल में आ जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है यनम जो है, क्या यनम किसका हिस्सा है, वैसे तो ये तमिलनाडु पौंडीचेरी का हिस्सा है, लेकिन पोस्टल सर्कल की जब बात आ जाएगी तो ध्यान रखना ये आंध्र प्रदेश पोस्टल सर्कल के अंडर आता है, चाहे ये तमिलनाडु का हिस्सा है। चलिए इसे आगे चलते हैं। आगे हम यहाँ पे देखेंगे कौन से सर्कल का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो हमने ऊपर कर लिया कि टोटल 23 सर्कल हैं, तो सर्कल का नाम और साथ में उसका हेडक्वार्टर कौन सा है वो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी सर्कल हैं जिनका हेडक्वार्टर जो उनकी स्टेट कैपिटल है, लेकिन कुछ का अलग है, जो अलग से हैं वो आपको अच्छे से याद रखने हैं। आंध्र प्रदेश, सबसे पहले आंध्र प्रदेश जिसमें यनम भी शामिल है, इनका हेडक्वार्टर है विजयवाड़ा में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, विजयवाड़ा में है। असम की बात करें गुवाहाटी में है, बिहार का पटना में, छत्तीसगढ़ का रायपुर में, दिल्ली का न्यू दिल्ली में, गुजरात का इंपॉर्टेंट है अहमदाबाद, हरियाणा का कहाँ पे है ध्यान रखना अंबाला कैंट में है। कई बार अकेला अंबाला भी दिया होता है तो आप उसको भी करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अंबाला और अंबाला कैंट दोनों दे रखे हैं तो फिर आप अंबाला कैंट को ही सही करेंगे। हिमाचल प्रदेश की बात करें शिमला में है, जम्मू कश्मीर की बात करें श्रीनगर में है, झारखंड का रांची, कर्नाटका का बेंगलोर, केरला का तिरुवनंतपुरम, उसके बाद है मध्य प्रदेश का भोपाल, महाराष्ट्र का मुंबई, नॉर्थ ईस्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें हमने ऊपर किया कि छह राज्य शामिल हैं, उन सभी का हेडक्वार्टर कहाँ पे आ जाएगा, शिलोंग में आ जाएगा। आगे चलते हैं उड़ीसा की बात करते हैं भुवनेश्वर, पंजाब का चंडीगढ़, राजस्थान का जयपुर, तमिलनाडु का चेन्नई, आगे तेलंगाना का हैदराबाद सिटी, उत्तर प्रदेश का लखनऊ, उत्तराखंड का देहरादून।
और वेस्ट बंगाल का क्या आ जाएगा, कोलकाता आ जाएगा। तो आप इनको बिल्कुल अच्छे से याद करेंगे और ये भी साथ में ध्यान रखना कौन से डाक सर्कल में कौन सी यूनियन टेरिटरी या कौन सा राज्य शामिल होगा। आगे आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टोटल सर्कल कितने हैं, 23 हमने बार बार कर लिया, टोटल post office डिवीज़न, क्योंकि ये हर साल जो है चेंज होने वाली चीज़ें हैं तो इनको हम लास्ट में करेंगे। पोस्टल स्टोर डिपो और सर्कल स्टैम्प डिपो के बारे में बताया, अब ये मर्ज हो गए हैं कि आपस में इनको मिला दिया गया है। नेशनल सॉर्टिंग हब कितने हैं, ये सारी चीज़ें आपको एग्जाम से थोड़े दिन पहले बताई जाएंगी क्योंकि चेंज हो जाएंगी बीच में, फिर आपका पुराना याद किया और नया याद किया मिक्स हो जाते हैं। R A K N P A, R A K N P A क्या है, इसकी full form Rafi Ahmed Kidwai national postal academy कहाँ पे स्थित है, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में। और ये ध्यान रखना है पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर है, ठीक है। आगे चलते हैं, सी ई पी टी की बात करें, centre for excellence in postal technology. अब जितनी भी फुल फॉर्म्स आ जाएंगी उनको अलग से कहीं लिखते जाना क्योंकि फुल फॉर्म जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं और हर एक आपको वर्ड इसमें अच्छे से याद रखना है क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग करके ये डालते हैं। तो Rafi Ahmed Kidwai national postal academy important है। सी ई पी टी की बात करें, centre for excellence in postal technology, और ये कहाँ पे स्थित है, मैसूर। और यहाँ पे इसको भी साथ में ध्यान रखना, नज़राबाद कर्नाटका में ये स्थित है, ठीक है। नज़राबाद या जो भी है इसको आपने याद रखना, सीधा पूछा जाता है, ठीक है। नज़राबाद भी दिया जाएगा, कर्नाटका कई बार नहीं दिया जाता है, तो ध्यान रखना। C E P T centre for excellence in postal technology Mysore Karnataka Nazarabad में स्थित है। उसके बाद है टोटल पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर्स, तो डाक जो प्रशिक्षण केंद्र हैं टोटल आपके पास छः हैं और कहाँ कहाँ पे हैं। सबसे पहले सहारनपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, दूसरा आपके पास बड़ोदरा जो गुजरात में स्थित है, मैसूर कर्नाटका में ही हमने कर लिया सी ई पी टी मैसूर में, ठीक है। और उसके बाद चलते हैं तमिलनाडु, इसका जो है जो पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर है वो मदुरई में स्थित है, बिहार का दरभंगा, और असम का कहाँ पे है, गुवाहाटी में स्थित है। तो ये आपने अच्छे से याद कर लेने हैं, ठीक है। और ये गाजियाबाद वाला, ठीक है, यहाँ पे हमने कर लिया ना, गाजियाबाद जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है ये वाला सबसे पहले। और ये कहाँ पे स्थित है, सहारनपुर में, ठीक है। Rafi Ahmed Kidwai national postal academy, ये भी पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर है। तो इस तरह से आपके पास छः पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर हैं जिनके नाम और कहाँ पे स्थित है वो आपको पता होने चाहिए। आगे चलते हैं, post office guide is divided into following four parts. डाकघर गाइड को निम्नलिखित चार भागों में बांटा गया है। पार्ट नंबर एक, पार्ट नंबर एक में आते हैं rules and regulations relating to inland post, अंतर्देशीय डाक से संबंधित नियम और विनियम। पार्ट नंबर दो की बात करें, rules and regulations relating to foreign post, विदेशी डाक से संबंधित नियम और विनियम। पार्ट नंबर तीन में लिस्ट ऑफ post office, डाकघरों की सूची। पार्ट नंबर चार में saving bank and post office saving schemes के बारे में बताया गया, तो ये भी आपको पता होने चाहिए। अब ये तो चलिए आपके पास ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट के बारे में है, ठीक है। फर्स्ट ही क्लोज है, पहला ही ये रूल है।
आगे हम जितने भी टॉपिक करेंगे, जितने भी लेक्चर करेंगे, उनमें आपको जो चीज़ें साथ साथ में करते जाना है वो साथ में करेंगे, याद अच्छे से रहेंगी। क्लोज नंबर कौन सा हम कर रहे हैं, उसमें कौन सी चीज़ के बारे में कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट है क्या, और साथ में इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स जो भी आती जाएंगी, इंपॉर्टेंट डेट्स जो भी आती जाएंगी, वो भी साथ में आपको याद रखनी है। आगे आपके पास ये चार्ट है, क्या ये भी आपको अब करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन जो है बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो क्या इसमें याद करने वाली चीज़ें हैं, यहाँ पे हम कर लेते हैं थोड़ा सा जूम। तो सबसे पहले हम देखेंगे department of post organisational chart, मतलब कि इसका कैसे संगठन है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सबसे पहले तो हमने किया था कि मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन, संचार जो मंत्री हैं उसके अधीन ही आता है, ठीक है, इंचार्ज कौन है इसका, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन जो संचार मंत्री हैं। अब इसके अंडर कौन आएगा, ठीक है, इसको आपने बिल्कुल अच्छे से दिमाग में बिठा लेना है, किस तरह से इसको आपने याद करना है वो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो है, ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट की बात करें, जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है इसका हेड कौन रहेगा, मुखिया कौन है, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन रहेगा। अब मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है minister of state for communication, जो संचार राज्य मंत्री है वो आ जाएगा इसके अंडर। अब इनके नाम भी आपने याद करने हैं, लेकिन अभी नहीं, एग्जाम से पहले वो हम आपको करवाएंगे। आगे चलते हैं, इसमें आगे फिर दो इंपॉर्टेंट आ जाते हैं। इंपॉर्टेंट कौन कौन से आ जाते हैं, एक आपके पास आ जाता है सेक्रेटरी पोस्ट, ठीक है, चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड, और दूसरा आ जाता है आपके पास डायरेक्टर जनरल, ठीक है, दूसरा कौन सा आ जाएगा आपके पास, डायरेक्टर जनरल आ जाएगा पोस्टल सर्विस। तो इस तरह से आगे ये दोनों भी किसके अंडर आ जाएंगे, ये दोनों आ जाएंगे minister of state for communication, ठीक है, जो संचार राज्य मंत्री है उसके अंडर आ जाएंगे सेक्रेटरी पोस्ट और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड, और दूसरा कौन सा आ जाएगा, डायरेक्टर जनरल पोस्टल सर्विस आ जाएंगे। आगे चलते हैं इन दोनों के अंडर, क्योंकि हमने ऊपर किया कि पोस्टल सर्विस बोर्ड जो है, पोस्टल सर्विस बोर्ड में छह मेंबर हैं, तो सबसे पहले आपने ये ध्यान रखना है कौन सा मेंबर किसके अंडर आएगा, कौन डायरेक्टर जनरल के अंडर रहेगा, कौन सेक्रेटरी या चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर रहेगा, या फिर दोनों के कॉमन के अंडर कौन सा रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं सेक्रेटरी पोस्टल सर्विस बोर्ड, क्या सेक्रेटरी जो पोस्ट रहेगा, डाक विभाग का जो सचिव रहेगा या चेयरमैन रहेगा, उसमें सबसे पहले उसके नीचे कौन आ जाएगा, यहाँ पे दे रखा है secretary post postal service board, जो डाक सेवा बोर्ड का सेक्रेटरी या सचिव है वो इसके अंडर आ जाएगा। उसके आगे चलते हैं, आगे आपके पास आ जाएगा senior DDG vigilance and CVO, full form साथ साथ में लिख लेना। तो सी वी सी वी ओ क्या होता है, चीफ विजिलेंस ऑफिसर, ठीक है। तो इसमें कौन कौन सा आ जाएगा, सबसे पहले ध्यान रखना सेक्रेटरी पोस्टल सर्विस बोर्ड, डाक सेवा बोर्ड का जो सचिव है उसके अंडर आपके पास सीनियर डीडीजी आ जाएगा। अब कई बार क्या पूछ लिया जाता है, विजिलेंस या चीफ विजिलेंस ऑफिसर जो है वो सीनियर डीडीजी के अंडर आ जाएंगे। उसी तरह से आगे चलते हैं DDG I R and G V, I R and G V international relations and global business.
उसके अंडर आपके पास आ जाएंगे DDG CP, DDG CP corporate planning वाला जो डिप्टी डायरेक्टर जनरल रहेगा। और उसके बाद आपके पास और कौन सा आ जाएगा यहाँ पे, डीडीजी पीवीआई। पीवीआई क्या हो जाएगा, पोस्ट बैंक ऑफ इंडिया। इस तरह से रहेगा। अब आपसे क्या पूछा जाएगा क्वेश्चन पेपर में, क्वेश्चन पेपर में पूछ लिया जाएगा डीडीजी पीवीआई जो है वो किसके अंडर आएगा, तो ध्यान रखना वो किसके अंडर आ जाएगा, सेक्रेटरी पोस्ट या चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर वो आता है, ठीक है। इस तरह से आपसे पूछे जाते हैं, या फिर ये भी पूछ लिया जाएगा PVI post bank of India का हेड कौन होगा, डीडीजी डिप्टी डायरेक्टर जनरल हो जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे चलते हैं, एक तो यहाँ पे सेक्रेटरी आ गया पोस्टल सर्विस बोर्ड, दूसरा यहाँ पे मेंबर के बारे में दे रखा है। अब कौन सा मेंबर इसके अंडर आ रहा है, सेक्रेटरी पोस्ट या चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के, टेक्नोलॉजी तकनीकी वाला जो मेंबर या सदस्य है वो किसके अंडर आ जाएगा, सेक्रेटरी पोस्ट और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे और कौन सा आ जाएगा, पीएमयू। पीएमयू क्या हो जाएगा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट, किसके अंडर आता है, ये भी डीडीजी के अंडर आता है। अगर ये पूछा जाए डीडीजी पीयूएम पीएमयू किसके अंडर आएगा, तो ये ध्यान रखना सेक्रेटरी पोस्ट या चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर आएगा। आगे चलते हैं डीडीजी टेक्नोलॉजी, ठीक है। अब ये जो मेंबर टेक्नोलॉजी है, ठीक है, तकनीकी का जो सदस्य है, इसके अंडर आपके पास डिप्टी डायरेक्टर जनरल जो तकनीक वाला होगा वो इसके अंडर आ जाएगा। आगे चलते हैं जीएम सीईपीटी मैसूर, जीएम कौन सा हो जाएगा, general manager centre for excellence in postal technology Mysore किसके अंडर आ जाएगा, सेक्रेटरी और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर आ जाएगा। आगे चलते हैं डीडीजी आरबी रूरल बिजनेस वाला जो डिप्टी डायरेक्टर जनरल होगा वो भी इसके अंडर आएगा। तो इस तरह से आप इसको याद रखेंगे। प्रोग्राम सेंटर बेंगलुरु, ठीक है, ये भी ध्यान रखना, प्रोग्राम सेंटर जो है ये कहाँ पे स्थित है, बेंगलुरु में स्थित है, तो ये भी इसी के अंडर आ जाएगा। आगे चलते हैं, उसके बाद और कौन सा मेंबर इसके अंडर आता है, बैंकिंग वाला, ठीक है, जो बैंकिंग एंड इक्विटी वाला हमने किया वो किसके अंडर आ जाएगा, सेक्रेटरी पोस्ट और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर आ जाएगा। तो यहाँ पे डीडीसी आरबी, आरबी का हमने कर लिया, क्या आ जाएगा, रूरल बिजनेस वाला जो डीडीजी है वो इसके अंडर आ जाएगा। आगे चलते हैं पीएमएलए, पीएमएलए के बारे में यहाँ पे नीचे दे रखा है, ठीक है, पीएम, ठीक है, यहाँ पे ये दे रखा है prevention of money laundering act के बारे में, इसमें जो भी है आपने ये ध्यान रखना है, इसका जो डीडीजी है वो किसके अंडर आ जाएगा, सेक्रेटरी पोस्ट और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड के अंडर आ जाएगा। और साथ में इसके डीडीजी फाइनेंशियल सर्विस, ठीक है, अब आपको अगर एग्जाम में पूरे मार्क्स चाहिए, प्रमोशन चाहिए, तो ये टेबल भी आपको साथ में समझना पड़ेगा, क्योंकि आप दो तीन सालों से इस टेबल में से क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है। आगे चलते हैं दोनों के कॉमन में, किसके, एक आपके पास सेक्रेटरी और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड और दूसरा आपके पास डायरेक्टर जनरल पोस्टल सर्विस। इन दोनों के अंडर जो कॉमन में रहेंगे वो कौन से रहेंगे, सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपके पास कौन सा है, एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर है, ठीक है, एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर दोनों के कॉमन के अंडर रहेगा, मतलब दोनों का इसके ऊपर ऑर्डर रहेगा। आगे चलते हैं, एडिशनल सेक्रेटरी और फाइनेंशियल एडवाइजर आगे किसके ऊपर ऑर्डर करेगा, ये करेगा डीडीजी पीएएफ, ठीक है, डीडीजी पीएएफ मतलब पोस्ट फाइनेंसिंग असेसमेंट के ऊपर, और इसी तरह से डीडी जो बजट एंड अकाउंट्स वाला होगा उसके ऊपर, और DGG DDG finance and PA administration वाला, ये सारे जो है एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंशियल एडवाइजर जो उनके क्या है आपके पास वित्तीय सलाहकार है पोस्टल सर्विस बोर्ड के लिए, उनके अंडर आएगा, और साथ में डीडीजी स्टैटिस्टिक्स वाला भी इसी के अंडर आ जाएगा। उसके बाद इन दोनों के कॉमन में कौन आ जाएगा, मेंबर पर्सनल, ठीक है, जो कार्मिक सदस्य है वो भी इन दोनों के कॉमन में आएगा। अब देखिए यहाँ पे इसके अंडर और कौन कौन सा आ जाएगा, डीडीजी पर्सनल, अब क्योंकि मेंबर जो पर्सनल है उसके अंडर ही आएगा डिप्टी डायरेक्टर जनरल कार्मिक, और उसके बाद डीडीजी ईएसटीटी और साथ में DDG SR legal and VP, ये सारे किसके अंडर आ जाएंगे, मेंबर पर्सनल के अंडर आ जाएंगे। और जो मेंबर पर्सनल यानी कि कार्मिक सदस्य है वो secretary post and chairman postal service board तथा डायरेक्टर जनरल दोनों के अंडर आता है। आगे चलते हैं, आगे जो केवल डायरेक्टर जनरल के अंडर है वो कौन कौन से हैं, इसमें सबसे पहले एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन, दूसरा है आपके पास मेंबर जो ऑपरेशंस वाला है, संचालन वाला है, उसके बाद मेंबर जो है पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस और चेयरमैन इन्वेस्टमेंट बोर्ड, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चेयरमैन इन्वेस्टमेंट बोर्ड जो है वो किसके अंडर आ जाएगा, डायरेक्टर जनरल के अंडर आ जाएगा। मेंबर पूछा जाए तो मेंबर कौन सा हो जाएगा, पीएलआई का जो मेंबर रहता है पोस्टल सर्विस बोर्ड में, हमने ऊपर किया कि एक पीएलआई मेंबर भी रहता है, उसके बाद प्लानिंग एंड एचआरडी वाला, ठीक है, तो ये सभी जो है ऊपर वाले किसके अंडर आ गए आपके पास, डायरेक्टर जनरल के अंडर आ जाएंगे। आगे चलते हैं, आगे चलिए आपके पास डीडीजी पर्सनल यानी कि जो डिप्टी डायरेक्टर जनरल पर्सनल है, कार्मिक है, वो किसके अंडर आ जाएगा, मेंबर पर्सनल के अंडर आ जाएगा। डीडीजी ईएसटीटी और साथ में डीडीजी एसआर लीगल वीपी, ये सब किसके अंडर आ जाएंगे आपके पास, मेंबर पर्सनल। लेकिन ये कॉमन हो गया आपके पास, ये कॉमन वाले में आगे, तो इसमें जो आपके पास अलग से डायरेक्टर जनरल के अंडर आएंगे, एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन, उसके अंडर कौन सा आ जाएगा, DDG public grievance quality assurance and inspection वाला डीडी जो होगा वो आ जाएगा। डिप्टी डायरेक्टर जनरल फिलेटली वाला आ जाएगा, किसके under, additional director general coordination के अंडर। चीफ इंजीनियर किसके अंडर आता है, एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन, और उसी के साथ डीडीजी एस्टेट वाला भी एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन के अंडर आएगा। आगे चलते हैं मेंबर ऑपरेशन का, आपको यहाँ पे समझने में अगर प्रॉब्लम है, प्रिंट आउट आप जब करेंगे तो थोड़ा इसको आप अच्छे से समझ पाएंगे, वहाँ पे आप इसको अच्छे से टिक लगा के फुल फॉर्म से साथ में देख लेना। और दूसरी बात यहाँ पे कौन किसके अंडर आएगा वो भी अच्छे से इस स्ट्रक्चर को आपने समझ लेना है। आगे चलते हैं, संचालन वाला जो मेंबर है उसके अंडर कौन आता है, सीजीएम, सीजीएम कौन होता है? Chief general manager. Parcel directorate, बहुत क्वेश्चन पूछा गया है, पार्सल डायरेक्टोरेट जो है इसका हेड कौन होता है? सीजीएम होता है, चीफ जनरल मैनेजर होता है। लेकिन पूछा जाए सीजीएम किसके अंडर आएगा तो मेंबर ऑपरेशन के अंडर आएगा। आगे चलते हैं जीएम ऑपरेशन, क्या अब यहाँ पे जीएम क्या हो जाएगा? जनरल मैनेजर। ऑपरेशन यानी कि संचालन का जो जनरल मैनेजर है वो किसके अंडर आ जाएगा? मेंबर ऑपरेशन के अंडर आ जाएगा। सीजीएम बीडी डायरेक्टोरेट की बात करें ये किसके अंडर आ जाएगा? मेंबर ऑपरेशन के, यानी कि चीफ जनरल मैनेजर जो बीडी डायरेक्टोरेट का हेड है। और उसके बाद है आपके पास जीएम एडमिनिस्ट्रेशन एंड बीडी, और उसके बाद जीएम फाइनेंस, उसके बाद डीडीजी मेल ऑपरेशन और एमडीजी मार्केटिंग वाला, ये सारे किसके अंडर आ जाएंगे? मेंबर ऑपरेशन, ठीक है, यानी कि जो संचालन का सदस्य है उसके अंडर ये सारे आ जाएंगे। आगे चलते हैं member PLI postal life insurance and chairman investment board की बात करें तो इसमें आपके पास कौन कौन आ जाएगा? हमने ऊपर किया कि पोस्टल सर्विस बोर्ड में आपके पास कौन सा आता है? एक मेंबर पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस वाला आता है या फिर चेयरमैन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट वाला नहीं है कि ये ध्यान रखना आपके पोस्टल सर्विस बोर्ड में इन्वेस्टमेंट वाला नहीं आता है, लेकिन ये आपके पास जो है डायरेक्टर जनरल के अंडर ही आते हैं। कौन कौन से? मेंबर पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस और साथ में चेयरमैन इन्वेस्टमेंट बोर्ड। अब यहाँ पे किसको हेड करते हैं? सीजीएम, चीफ जनरल मैनेजर। अब पूछा जाएगा पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का हेड कौन रहेगा? सीजीएम, चीफ जनरल मैनेजर। लेकिन अगर पूछा जाए सीजीएम पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस किसके अंडर आता है तो member PLI and chairman investment board के अंडर ये आता है। आगे चलते हैं जीएम ऑपरेशंस की बात करते हैं। जनरल मैनेजर संचालन जो है ये किसके अंडर आ जाएगा? मेंबर जो भी पीएलआई वाला है उसके अंडर आ जाएगा। उसके बाद है जीएम बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट वाला और उसमें साथ जीएम फाइनेंस वाला, ये सारे किसके अंडर आपके पास आ जाएंगे? ये सारे आ जाएंगे member PLI and chairman investment board के अंडर आ जाएंगे। आगे चलते हैं मेंबर प्लानिंग एंड एचआरडी की बात करें, एचआरडी क्या हो जाएगा आपके पास? ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट वाला। तो मेंबर प्लानिंग एंड एचआरडी वाला हमने किया, इसके अंडर कौन कौन से आ जाएंगे? तो पोस्टल ऑपरेशन जो है डीडीजी के अंडर आ जाएंगे, जो किसके अंडर आएगा? तो डीडीजी पोस्टल ऑपरेशन जो है वो मेंबर प्लानिंग एंड एचआरडी के अंडर आएगा। आगे चलते हैं डीडीजी एमएम, एमएम क्या हो जाएगा आपके पास यहाँ पे? मटेरियल मैनेजमेंट वाला, जो डिप्टी डायरेक्टर जनरल होगा किसके अंडर आएगा? मेंबर प्लानिंग एंड एचआरडी के अंडर। उसके बाद आपके पास डीडीजी प्लानिंग वाला और साथ में आपके पास है DDG training welfare and sports वाला और डायरेक्टर जनरल आर ए के एन पी ए, ये हमने ऊपर कर लिया, Rafi Ahmed Kidwai national postal academy जो पीटीसी मैसूर में स्थित है, ये सारे किसके अंडर आ जाएंगे? मेंबर प्लानिंग एंड एचआरडी के अंडर आ जाएंगे। तो ये आपने याद कर लेना है, याद क्या इसको अच्छे से समझ लेना है, कौन किसके अंडर आएगा वो अच्छे से आपको पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आगे चलते हैं, आगे आपके पास department of post functional unit, ठीक है, इसकी जो कार्यात्मक इकाइयां हैं, अब इसमें भी आपके पास दो तरह से हैं, ठीक है, कौन कौन एक को हेड करेगा, सेक्रेटरी पोस्ट और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड, और यहाँ पे director general postal service board. अब इन दोनों के सारा कुछ जो भी है वो कॉमन ही रहेगा, तो इनके अंडर कौन आ जाता है, मेंबर आ जाते हैं। मेंबर मतलब कि जो सिक्स मेंबर हमने किए पोस्टल सर्विस बोर्ड के और साथ में एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन, ठीक है, ये, ये वाले किसके अंडर आ जाएंगे आपके पास, ये आपके पास आ जाएंगे सेक्रेटरी और चेयरमैन पोस्टल सर्विस बोर्ड, और director general postal service board के अंडर आ जाएंगे। अब इसको आगे हम चलते हैं, आगे यहाँ पे आपके पास ये वाले में इसके नीचे ही सभी आएंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपके पास कौन सा आ जाएगा, आर्मी पोस्टल सर्विस के बारे में दिया गया। तो आर्मी पोस्टल सर्विस जो एडिशनल डायरेक्टर जनरल हमने कर लिया उसके अंडर आता है। तो उसी में यहाँ पे दे रखा है army postal service. Army postal service में आगे चलें तो इसमें दो post office हमने कर लिए, 56 एपीओ और दूसरा कौन सा कर लिया 99 एपीओ। और आगे फिर से इनको डिवाइड किया जाता है फील्ड post office में और सेक्शन बेस्ड post office में, ठीक है। ये किसके अंडर आ जाएंगे, आर्मी पोस्टल सर्विस के अंडर आ जाएंगे। दूसरा आपके पास CEPT Mysore, centre for excellence in postal technology जो मैसूर में स्थित है, ये भी इनके द्वारा हेड किया जाता है। आगे चलते हैं, इसमें आ जाता है चीफ पोस्ट मास्टर जनरल। अब चीफ पोस्ट मास्टर जनरल जो है इसमें ध्यान रखना जितने भी पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर हैं वो किसके द्वारा हेड किए जाते हैं, किसके द्वारा उनके जो भी फंक्शनल यूनिट है वो देखे जाते हैं, चीफ पोस्ट मास्टर जनरल के द्वारा देखे जाते हैं। आगे चलते हैं, चीफ पोस्ट मास्टर जनरल और कौन कौन सी चीज़ें देखेगा, तो यहाँ से हम चलें तो यहाँ पे सबसे पहले रीजनल पीएमजी यानी कि head of region, regional post master general, ठीक है, तो इसको देखेगा। आगे चलते हैं, आगे इसके बाद जो रीजनल पोस्ट मास्टर जनरल है वो आरएमएस डिवीजन को भी देखता है, वो पोस्टल डिवीजन को भी देखता है, वो जीपीओ को भी देखता है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया था यहाँ पे, मुंबई जीपीओ उसको हेड कौन करेगा, तो आरपीएमजी करता है, रीजनल पोस्ट मास्टर जनरल करता है। आगे चलते हैं, फॉरेन पोस्ट को भी यही करेगा, पोस्टल स्टोर डिपो को भी यही करेगा, और साथ में जो मेल मोटर सर्विस है एमएमएस, इसको भी कौन किसके द्वारा हेड किया जाएगा, regional post master general RPMG के द्वारा किया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे चलते हैं, आरएमएस डिवीजन जो है इसमें आपके पास हेड रिकॉर्ड ऑफिस है, सब डिवीजन है, सब रिकॉर्ड ऑफिस है, मेल ऑफिस एंड सेक्शन, ठीक है। ये सारे जो है, ये सारी चीज़ें किसके अंडर में आ जाएंगी, आरपीएमजी के अंडर में आ जाएंगी। और कौन से आ जाएंगे, पोस्टल डिवीजन, पोस्टल डिवीजन के आगे sub division, head post office, sub post office और ब्रांच ऑफिस, ये सभी आपके पास आरपीएमजी के अंडर आ जाएंगे और ये सारे भी आरपीएमजी के अंडर आ जाएंगे। तो इसमें आपने ध्यान रखना आरपीएमजी अब वो किसके अंडर आएगा, चीफ पोस्ट मास्टर जनरल के अंडर आ जाएगा। आगे चलते हैं, और कौन सा आ जाएगा इसमें आपके पास पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस डायरेक्टोरेट, ठीक है, पीएलआई का जो निदेशालय है वो इसके अंडर आ जाएगा, मेंबर पीएलआई बोर्ड और एडिशनल डायरेक्टर जनरल कोऑर्डिनेशन। उसके बाद आपके पास बीडी, ठीक है, हमने किया ना बीडी डायरेक्टोरेट, तो क्या हो जाएगा बिजनेस डेवलपमेंट डायरेक्टोरेट, ये भी इसके अंडर आ जाएगा। अब यहाँ पे और साथ में क्या आ जाएगा, R A K N P, Rafi Ahmed Kidwai national postal academy और पार्सल डायरेक्टोरेट, सभी इसके अंडर आ जाएंगे। तो इस तरह से आपने ये दोनों टेबल भी साथ में याद कर लेने हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। तो ये था आपके पास ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट के बारे में, डाक विभाग के संगठन के बारे में, किस तरह से इसकी शुरुआत हुई, किस तरह से सर्कल्स में बांटा गया है, जो भी डायरेक्टोरेट हैं वो किसके अंडर आ जाएंगे, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद कर लेनी है। सर्कल्स के हेडक्वार्टर आपको अच्छे से कर लेने हैं, मतलब कि हर एक लाइन हर एक वर्ड को आपकी नज़र से होकर गुजरना ज़रूरी है अगर आपको प्रमोशन चाहिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है अभी। जैसे यहाँ पे हमने लास्ट में जो दो टेबल किए, कैसे फंक्शनल यूनिट है या जो भी है किसके अंडर आएगा, तो वो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा रहा है अभी, तो वो आपको करना पड़ेगा। और साथ में रेगुलर क्लासेस के लिए मैंने आपको बता दिया, आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज हमें कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो इनकी पीडीएफ फाइल्स आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़। बाकी डिटेल के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं। कोई कन्फ्यूज़न रहेगा कमेंट सेक्शन में आप उस चीज़ के बारे में भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद।